करण जोहर ने हाली में उस दोर की बात की जब उनके बारे में सोशल मीडिया पर बहुत कुछ नेगेटिव लिखा जा रहा था करण ने बताया कि इन सभी खबरों पोस्ट से उनकी माहीरू जोहर पर बहुत असर पड़ा था पर वो मजबुती से उनके साथ खड़ी थी करण ने ये भी कहा कि इस दोर में उन्हें मुवी माफिया के तौर पर पेश किया गया यह वो शब्द है जिसे अकसर बॉलिवूड एक्टरिस कंगना रानाओ उनके लिए यूज़ करती है एक इंटरव्यू में करण जोहर ने कहा बीते तीन साल में मुझे लोगों से डेर सारी नफरत मिली है और इससे ना सिर्फ मुझ पर बल्कि मेरी मापर भी असर डाला है मैंने उन्हें दुखी होते वे देखा क्योंकि वो टीवी चैनल देखती थी ओनलाइन भी मेरे लिए चल रही निगेटिव बातों को सुनकर अकसर दुखी हो जाया करती थी वो टीवी एंकर्स को चिक्ते चलाते और किसी वज़र से मुझे राक्षस बनाते वे देख रही थी सिवितना ही नहीं कई ऐसे भी लोग थी जो सोचल मेरिया प्रेटफॉर्म पर भी ऐसा ही लिख रहे थे उस दोर में मुझे अपने और मेरी मा के लिए स्टॉंग रहना पड़ा जब लोग मुझे ट्रोल कर रहे थे तब मैं सोच रहा था कि अब तो सबने मेरे कपड़े ही उतार दिये हैं अब क्या चुपाना किस से लड़ना हर कोई मेरी लाइफ में अचानक आकर अपने हिसाब से धारना बना रहा था वो जानते भी नहीं थे कि मैं किस तरह का इंसान हूँ इसके साथ बने रहे राजनामा दुनिया के साथ धन्यवाद